इसमें आसानी से कट जाएगा, ये देख लीजिए, ठीक है। तो कांटी भी आप आराम से काट सकते हैं, ये कट गया। जैसे कि ये बहुत ही हार्ड है, ठीक है, तो इसमें थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा, बहुत ही हार्ड है एकदम, लेकिन काट दिया है ये। ये हार्ड वाला इसलिए थोड़ा टाइम लगता है, ज़्यादा देर से थोड़ा दबाना पड़ेगा, लेकिन कट जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करूंगा ये TAPRIA PLIER के बारे में और ये PYE का PLIER के बारे में। तो ये दोनों में से बढ़िया कौन सा है? तो मुझसे यदि पूछा जाए तो सबसे बढ़िया कौन सा PLIER है, तो मैं TAPRIA का बोलूँगा कि TAPRIA का जो PLIER है ये सबसे बेस्ट है, बेहतरीन है। और PYE का भी बढ़िया है, लेकिन TAPRIA से थोड़ा कम ही लगता है। लेकिन PYE का PLIER का जो वेट है ये ज़्यादा है और TAPRIA का वेट थोड़ा कम है इससे। तो TAPRIA का इसका जैसे उम्र हो गया, कम से कम आपका 2013 में परचेस किया गया था ये दोनों को, तो लगभग आज तो 22 हो गया, तो 9 साल हो गया उम्र, ठीक है। और इसका ये टूट गया, ऊपर से लेडर से गिर गया था तो ये टूट गया है PYE का। ये भी बहुत सारा जगह में गिरा, लेकिन इस तरह से गिरा नहीं, तो इधर उधर गिरा तो स्क्रैच बहुत सारा आ गया है, जैसे आप देख रहे हैं, ठीक है, बहुत सारा स्क्रैच आ गया। तो इसमें दोनों में से क्या-क्या काम कर सकते हैं हम लोग। बहुत सारा इलेक्ट्रिशियन टेक्नीशियन का पास ये TAPRIA का PLIER ज़्यादा रहता है, PYE का कम ही मिलता है। TAPRIA का 95% टेक्नीशियन का पास मिलेगा, जो ELECTRICAL TECHNICIAN है TAPRIA का PLIER हमेशा रहेगा उनका पास। तो ये काम क्या-क्या करता है, कैसे क्या-क्या काम करता है, ठीक है। तो जैसे कि नॉर्मली जो हम लोग का काम है आपका नया जो आता है केबल स्लिप करने के लिए, ठीक है, तो केबल स्लिप करते ही वो उनका द्वारा क्या होता है कि काटते काटते वो स्लिप करने के लिए बोलेंगे तो उसका ये काट जाता है तुरंत, ये स्लिप करने लगेगा ना तो काट जाता है तुरंत, ठीक है। ये तो पुराना हो गया, नया में रहेगा तो तुरंत उसके द्वारा कट जाएगा। लेकिन हम लोग को जो टेक्नीशियन है उन लोग को जानकारी रहता है, थोड़ा इधर उधर घुमा के ऐसे करके फिर यहाँ पर खींच दीजिए, आराम से स्लिप हो जाता है। थोड़ा सा आगे पीछे करके हल्का हल्का लगाना है, ठीक है, इतना नहीं कि पूरा पुश करके दबाना नहीं है, ठीक है, हल्का हल्का लगाइए फिर यहाँ खींच दीजिए। उसका जो ये धार है ये साइड साइड काट जाना चाहिए, फिर इसको निकाल दीजिए, आराम से निकल जाएगा, ठीक है। जब कटिंग करना है तो आराम से काट सकते हैं, ठीक है, इस तरह से कोई दिक्कत नहीं है, कट गया है। और जब स्लिप करना है तो हल्का हल्का लगाना है, तो ये आसानी से होगा। और ये थोड़ा धार भी रहता है आपका TAPRIA का PLIER में, लेकिन PYE में उतना धार नहीं रहता। PYE को जैसे अभी कटिंग करने लगेंगे, ये भी कटिंग हो गया, लेकिन थोड़ा स्लिप करने लगेंगे तो थोड़ा इसमें और ज़्यादा लगाना पड़ता है, ठीक है, लेकिन स्लिप हो जाता है। इतना है कि ये दोनों PLIER में काम सही तरीके से करता है, लेकिन इसका थोड़ा धार ज़्यादा रहता है, इसका थोड़ा कम रहता है, कम रहता है लेकिन ये टिकेगा ज़्यादा ज़्यादा दिन तक। और ये इसमें बहुत सारा ऐसा ऐसा जगह में मिल जाता है। कभी कभी क्या होता है कि स्क्रू वगैरह काटने के लिए हम लोग ऐसे इस्तेमाल कर देते हैं, जो जिनको नहीं मालूम है वो यहाँ पर से काटने लगता है। लेकिन स्क्रू वगैरह या कांटी वगैरह हम लोग को जैसे काटना है, जैसे ये कांटी को काटना है, ठीक है, कांटी को काटना है तो यहाँ पर हम रख के आराम से इसको काट सकते हैं इसे। और भी जैसे केबल स्लिप करना, ये तो काम हो ही जाता है, ठीक है, PLIER का द्वारा। और भी काम होता है जैसे नट बोल्ट टाइट करने के लिए भी इमरजेंसी में इसके द्वारा हम लोग इस्तेमाल करते हैं, PLIER से ही टाइट कर देते हैं। फैन वगैरह टाइट करना है तो PLIER से ही टाइट कर देते हैं। और जैसे और भी इसका स्पेशल ये दिया हुआ है, बना हुआ रहता है, जैसे PYE में स्टैंडर्ड जो PLIER होता है उसमें ये दिया रहता है जीआई वायर काटने के लिए। ये हर टेक्नीशियन को पता है, इलेक्ट्रिशियन जो टेक्नीशियन है उन लोग को सभी को पता है यहाँ से जीआई वायर काटा जाता है, लेकिन जो नया है उनको जानकारी नहीं रहता। जैसे ये इसमें कांटी भी कट जाएगा, कांटी यदि हम लगाते हैं इस तरह से तो ये देख लीजिए जैसे कांटी लगा हुआ है तो ये भी कट जाएगा आराम से, ठीक है। जैसे ये कट गया तो आराम से आप काट सकते हैं, कांटी भी इसमें आसानी से कट जाएगा, ये देख लीजिए, ठीक है। तो कांटी भी आप आराम से काट सकते हैं, ये कट गया। लीजिए तीन टुकड़ा में बांट दिया कांटी। और जैसे स्क्रू जैसे पतला टाइप का, जैसे इसी लेवल का होना चाहिए, इसी लेवल का जितना भी लोहे का चीज़ है, स्टील का चीज़ है, ये आसानी से कट जाए। जैसे, जैसे ये जिप्सन स्क्रू है तो ये तो थ्रेड तो घुसेगा नहीं आपका, ये जो थ्रेड है घुसेगा नहीं, यहाँ जितना घुसेगा, जैसे थ्रेड का इस पर जो है पतला वाला इतना जितना रहेगा ये आराम से ये काट सकता है। जैसे तो इसमें थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा, बहुत ही हार्ड है एकदम, लेकिन काट दिया है, ठीक है। ये जैसे काट दिया है एकदम आपका, ये बहुत ही हार्ड रहता है। जिप्सन स्क्रू जो है नॉर्मली काट नहीं पाएंगे आप, बहुत ही हार्ड रहता है। जैसे PLIER के द्वारा भी काटने में बहुत ही समस्या हो रहा है। और जैसे ये जीआई वायर है, ठीक है, ये थोड़ा बेंड वाला है आराम से, ठीक है, बेंड उंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये पतला वाला होता है, ठीक है, तो इसको तो आराम से आप बेंडिंग वाला तो आराम से काट देंगे, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आराम से घुसाइए, ये सट सट कटा जाता है, ठीक है। लेकिन इससे भी हार्ड वाला एक रहता है, ठीक है, स्टील वाला, जो जीआई होता है एकदम स्टील वाला हार्ड, मतलब उसको ज़्यादा दूर तक आपको दूर से पुलिंग करना है केबल, ठीक है, ये ज़्यादा दूर तक पुश नहीं कर सकते, ज़्यादा इसका लेंथ लाग दस मीटर सात आठ मीटर तक ये काम करेगा आपका नया में, ठीक है। फिर यदि इस्तेमाल करते करते पुराना हो जाता तो ये फिर काम करना छोड़ देता है, ठीक है, एकदम नहीं होता, फिर उसको फ्रेश करना पड़ता है, फ्रेश करके फिर आप कर सकते हैं।
और जैसे स्टील का ये हार्ड वाला है आपका, जैसे ये स्टील का एकदम हार्ड वाला है, ये ये बहुत ही हार्ड वाला है, ठीक है, स्टील का रहता है। इसमें आपका कम तीस मीटर तक आपका तीस मीटर चालीस मीटर तक आपका केबल पुलिंग हो जाएगा। सीधा सीधा इसको ठेलेंगे तो आराम से तीस से चालीस मीटर का केबल आपका पुलिंग हो जाता है। कंडूट में यदि लेंथ इतना रहता है, तीस से चालीस मीटर आपका लेंथ रहता है, तो ये आसानी से आ जाएगा, ठीक है। इसको काटने के लिए भी मतलब इस तरह से एकदम तो नहीं काटना है। जैसे बहुत सारा टेक, टेक्नीशियन या जानकारी नहीं जो प्लेयर चलाता है तो उनको जानकारी नहीं है कि हम लोग को जो ये है यहाँ से काटने के लिए दिया जाता है, ये आसानी से काटा जाता है। तो यहाँ से काटने से क्या होगा, इसका जो धार का घाट है ये ख़राब हो जाता है। तो इसको काटने के लिए स्पेशल दिया हुआ रहता है, यहाँ से आप आसानी से काट सकते हैं। ये थोड़ा हार्ड वाला है, स्टील का है, तो ये थोड़ा टाइम लगेगा काटने के लिए। हार्ड वाला है ये, ये हार्ड वाला है इसलिए थोड़ा टाइम लगता है, ज़्यादा दूर से थोड़ा दबाना पड़ेगा लेकिन कट जाएगा, ठीक है। तो स्पेशल ये स्टील वायर को काटने के लिए स्पेशल बनाया गया है। ये TAPRIA में भी है और आपका PYE में भी। और जो लोकल प्लेयर होता है चाइना का, उसमें नहीं रहता है इस काटने के लिए, क्योंकि जो लोकल है उसमें इतना मजबूती नहीं रहता है, उसका घाट भी उतना तेज़ का नहीं रहता है। तो इसका अमाउंट है कम से कम तो डेढ़ सौ दो सौ रुपया ले ही लेगा, ठीक है, अढ़ाई सौ रुपया भी ले सकता है। अलग अलग क्वालिटी का रहता है, छोटा बड़ा साइज़ का भी रहता है। तो इसको परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप परचेस कर सकते हैं वहाँ से। PYE का भी दे दूंगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक। और भी इसमें क्या-क्या काम कर सकते हैं बहुत सारा, जैसे मैंने अभी तक जो जो काम किया हो ये तो कटिंग वगैरह कर ही सकते हैं आप, ठीक है। और भी जैसे काम करना है, जैसे छोटा-छोटा ELECTRICAL AUTOMATION के लिए आपका लग जो है इस तरह का, जैसे लग लगाना है, ये 1.5 स्क्वायर एम का अलग है, ठीक है, ये भी 1.5 स्क्वायर एम का लग है। और ये डबल वाला है, डबल केबल इसमें एंट्री होगा, ठीक है। और आपका ये जो है 1 स्क्वायर एम का है, ठीक है, ये भी 1.5 का है। तो केबल में लग भी मार सकते हैं आप आसानी से, ठीक है। तो लग मारने से क्या होगा, लग कैसे मारा जाता है, क्रिम्पिंग टूल्स आपका पास नहीं है, क्रिम्पिंग टूल्स आपका पास यदि नहीं है तो इसको लग कैसे किया जाएगा केबल को, ये जैसे 1.5 स्क्वायर एम का केबल है, ठीक है, तो ये हो गया, केबल स्लिप हो गया। फिर आपको लग डाल देना है, पूरा लग को डाल दिया है। अब आसानी से आप यहाँ से इसको क्रिपिंग कर, कर सकते हैं प्लेयर से, ठीक है। ये दबा गया एक, दूसरा एक दब दिए, फिर तीसरा एक दब दिए, और चौथा भी दब दिए, ठीक है। ये क्रिम्पिंग हो गया, लेकिन आपका प्रॉपर तरीका से नहीं हुआ, मतलब दिखने के लिए इसमें थोड़ा भद्दा टाइप का दिख रहा है, लेकिन टेम्पोररी में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको दिख रहा है थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन टेम्पोररी में आप इमरजेंसी में काम चला सकते हैं कि लग हमको लगाना ही है और मेरा पास क्रिम्पिंग टूल्स नहीं है, तो इसको आप यूज कर सकते हैं इमरजेंसी में। पॉइंट फाइव स्क्वायर एम का है तो ये आराम से घुस गया, ठीक है, निकल गया। अब इसमें से हल्का हल्का मारिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें ज़ोर से दबाना नहीं है, हल्का हल्का मारिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया, ठीक है, ये प्रॉपर तरीके से हो गया। पतला वाला है, ये ऑटोमेशन के लिए है, इसलिए आसानी से हो गया। लेकिन जैसे क्रिम्पिंग टूल्स में हम लोग जैसे मारते हैं, ये जैसे क्रिम्पिंग टूल्स में हम लोग जैसे मारते हैं उस तरह का नहीं होता है, ठीक है। देखिए अब इसमें प्रॉपर तरीका से क्रिम्पिंग टूल्स में मार देते हैं तो जैसे चारों तरफ से मारा दिया जाता है, इसमें चारों तरफ से मार दिया जाता है क्रिम्पिंग टूल्स में, ये प्रॉपर तरीका से होता है। टेलीफोन के लिए लग मार सकते हैं, ठीक है। टेलीफोन केबल जैसे ये है, ठीक है, इसमें भी अब आराम से लग मार सकते हैं। जैसे ये डाल दिया हूँ, ठीक है, उसके बाद आप मारिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से पूरा दबा सकते हैं, और यदि आप यहाँ से भी दबा सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये प्रॉपर जैसे ग्लैंड होता है, ये सॉरी प्रॉपर जैसे लग मारा जाता है वैसा नहीं, लेकिन टेम्पोररी आपका काम चला जाएगा, ठीक है। ये घिंचाएगा नहीं, टेम्पोररी काम चला। सॉकेट जो है उसमें कनेक्शन कीजिए आराम से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जैसे हो गया।